नमस्कार दोस्तों मैं हूँ एडूकेट जितेंदर और आपका इस चनल पे स्वागत है जैसा की पता है दोस्तों आपको की लीगल का चैनल है और इस पे जो आपकी लीगल प्रोब्लम आती है उसके उपर वीडियो बनाये जाते हैं इस चैनल पे और अपलोड किया जाते हैं जिससे आपको मतलब आपकी लाइब में किसी भी मुशिबत का सामना नहीं करना पड़े इसके वीडियो देखके आप अपना समाधान पास सकते हैं तो ऐसे लीगल टोपिक के उपर वीडियो बनाये जकते हैं इस चैनल के उपर आज एक ऐसे टोपिक के उपर बात करने वाले हैं कि पहले जागीदारों के पास में बहुत जमीन थी और एक एक्ट ऐसा आया गुनिसुचपपन में कि उनकी जमीने थी वह उनके नाम हो गई जो उस जमीन की बाहर जोट करते थे मतलब उस जमीन पे जो खेती करते थे उनी नाम को गई वो एक ऐसा एक्ट आया 1906 पन के अंदर कि उन्ही के नाम हो गई वो जमीन और जादतर जमीन पता है कि जागिधार क्या खुद तो बाते नहीं थे और वो मतलब और ही लोगों को पता के रखते थे तो वो यह खेती करते थे आपे तो बहुत सी जमीने ऐसे ही चली गई तो एक कानूनी तरीका है इसके अंदर जो आपकी जमीन अगर ऐसे चली गई है तो आप उचको वदिस प्राक्ट कर सकते हैं एक लिल्ग तरीका है जो इसके उपर बताने वाला हूँ उसके उपर अपन चप्जा करेंगी अभी कि जिससे आप अपनी जमीन को वाफिस प्राप्त कर सकते हैं और रहिए स्टेट में अलग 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 तरिके से जमीने मतलब उनके ना में वह यहां तो राजस्ताम में सबसे जागी अधारी सब से जागीदारी लिए तो यहां पर रादस्तान में क्या है कि रादस्तान कास्टकारी अधिनियम 1926 की दारख 19 की तयत है जो उनकी जमीन थी वो उनी के नाम हो गई जो बाजोत कर रहे थे मतलब खेती कर रहे थी और सब इस ट्योटों में मतलब अलग अलग तरीके से आस्थकारी अधिनियम पारित किये लेते और उसमें अलग अलग तरीके से कारवाई की गई थी जो बात जोट कर रहे थे उनी के नाम पे वो जमीन कर दी गई थी इसमें कुछ अपवाद थे जिनकी जमीने और किसी के नाम पे अलोट नहीं हो सकती थी इसमें तीसरा गवाद थाग कुछ इसमें इसमें तीसरा गवाद था अगर नाम पे ऐस अगर ही सेनिक था, सेनिक थे तो उन सेनिक की चो चमीन थी उनकी जमीन भी किसी के नाम पर नहीं हो सकती थी यह भी एक पइधा था और चौथा पइधा इसमें विद्वा मतलब कोई विद्वा है और उसके अगर में कोई नहीं है मतलब विद्वा के नाम से जमीन है तो उनकी जमीन भी किसी के नाम पे अलोट नहीं हो सकती थी मतलब किसी के नाम जो उनकी जमीन बाजवत करा था उसके नाम पे नहीं हो सकती थी जागीदरी उणाल होला सीटा करे तो और द Nikki की शागीदारी उद्धी हमोलमवलन होला सोचा इप सबढ़ टेते हैं ऐसा है कि में जॉफ हूत का रहा तक नाम स्लीलही कि वहाल schemes yakmb I Google Semester जाए मतलब ऑगर कोई चमीन वर्ग की थी नावाले बच्चे की लिए से नीक खी विद्वा की थी स्टाइम की आधि यसी की नाम पे हो गई है मतलब उनको विदिक ज्यान नहीं था और ऐसे जमीने चली गई है पटवारी की लापरवाई से मतलब पटवारी में जाच पड़ता नहीं थी और ऐसे ही किसी के नाम पे जमीन जो बाज़ोत कर रहे थे उनी के नाम पे हो गई इनकी जमीने तो परिशिवा अटिनियम की धारा पांच के ताहते आविदन हो सकता है और वो आपिस जमीन मिल भी सकती है इस धारा के ताहते और विद्वान वक्तिल से आप मिलिए वहां पे जाके पोर्ड में तो वो अब नहीं मतलब पक्स रखेंगे नाराओ के मत्यम से और आप केस जीच सकते हैं और आपकी जमीन अगर आप उनके मतलब बंस जब अगरा है तो आपको आपकी से मिल सकती है तो उमीद करता हूँ आपके यह वीडियो जरूर पसंदाए होगा यह जानकर जरूर पसंदाए होगी तो इस वीडियो का आप लाइक कर दीजिए और कोई भी लीगल से रिलेटेट या इससे है तो आपको कोई भी बात पूचने तो मैं आपको बता दूँ के आगे और भी नोलेज की वीडियो आएंगी जब देनिक चुन में आपके तरुब काम आते हैं लिखल से रिलेटेड तो आप इन सभी को देखने के लिए आप को ट्रिक से बता दूँ मैं इस चैनल को सब्स से बिकां ते बिवाट